गीता में साफ शब्दों में लिखा हुआ है, कमजोर तेरा वक्त है तू नहीं। यस, आप सबको पता है RRB JE ने कैलेंडर आउट कर दिया है और कैलेंडर आउट होते ही आपको यह पता चल गया है आपकी जो RRB JE की JE की जो वैकेंसी है वो किस मंथ आने वाला है। लेकिन वैकेंसी आने से पहले आपको स्टार्ट करना पड़ेगा आपको प्रिपरेशन। यस, और प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले आपको जानना पड़ेगा आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट कितना पढ़ना है। यस, तो आपको पीछे दिख रहा होगा RRB JE electronics इंजीनियरिंग वाले बच्चों के बारे में आज, आज मैं बात करने वाला हूं इस सेशन में, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स वाले बच्चे बहुत ज्यादा अलग-अलग जगह पे कमेंट कर रहे थे, सर मेरे बारे में कब बात करोगे। यस बेटा, ये engineers wallah की टीम आपके लिए हमेशा से खड़ी रही है और फिर से खड़ी है आपके लिए। तो RRB JE की जो वैकेंसी आएगी इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स वाले बच्चों को कौन-कौन से सब्जेक्ट प्रिपेयर करना है, साथ ही साथ कितना प्रिपेयर करना है ये भी जानना जरूरी है। तो आपको इस सेशन में सारी जानकारी मिलने वाली है। एग्जाम पैटर्न आपको ऑलरेडी पता है, मैं भी ब्रीफ में डिस्कस कर लूंगा। साथ ही साथ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट किस किस सब्जेक्ट पे कितना फोकस करें, पूरी तरह से मैं यहां पे बताने वाला हूं। सेशन में बने रहिएगा और इसके बाद सेशन कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जानते हैं वन बाय वन सारी चीजों को। आपको ये पता है RRB JE में सीबीटी वन होता है, सीबीटी टू होता है। तो सीबीटी वन में क्या होता है, हंड्रेड क्वेश्चन होता है, पता है आपको। देखो हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पे भी दिख रहा है सर, क्या है हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पे है। चलिए बहुत अच्छी बात है सर, हंड्रेड क्वेश्चन दिख रहा है आपको। इसके बाद कितना टाइमिंग कितना होता है, नाइंटी मिनट होता है, वन मार्क्स फॉर ईच क्वेश्चन होता है, नेगेटिव मार्किंग वन बाय थर्ड होता है, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद क्या लिखा है, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स। यस देखो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स क्या लिखा है, यूआर के लिए फोर्टी परसेंट, ओबीसी के लिए थर्टी परसेंट, एससी के लिए थर्टी परसेंट, एसटी के लिए twenty five percent. This is the minimum qualifying marks. इसके बाद अगर बात करूं एग्जाम पैटर्न, तो ये सब पता है आपको। मैथमेटिक्स थर्टी मार्क्स का आता है, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग twenty five marks का आता है, जनरल साइंस थर्टी मार्क्स का आता, आता है, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स फिफ्टीन मार्क्स का होता है। टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स और टाइमिंग होता है कितना, नाइंटी मिनट। ये सब चीजें आपको मुझे लगता है पता होगा और मैंने इस पे ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले बच्चों के लिए, तो वहां पे मैंने इस सारी चीजों के लिए डिटेल डिस्कशन भी किया हूं। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप जाके देख सकते हैं और जान सकते हैं इस सब्जेक्ट में कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछने वाले हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप इस बात को ध्यान रखिएगा, RRB JE सीबीटी वन जो है टोटली नॉन टेक है और इस नॉन टेक वाले पार्ट को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है क्योंकि यही बहुत बड़ा गेम होता है बेटा। तो इसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। जब इसमें आप क्वालिफाई कर जाइएगा, इसमें जब आप पास कर दीजिएगा, तब आपको सामना करना पड़ेगा सीबीटी टू में। यस, और सीबीटी टू एग्जाम में देखो क्या आपके पास वर्चुअल कैलकुलेटर अलाउ होता है। यस, और ये अलग से ले जाने की जरूरत नहीं होती है। आप जब सीबीटी टेस्ट दोगे तो आपके इस डिस्प्ले पे ही दिखेगा ये वर्चुअल कैलकुलेटर। इसके बाद यहां पे भी नेगेटिव मार्किंग होता है, एक वन मार्क्स मिलता है आपको अगर सही क्वेश्चन है उसके लिए वन मार्क्स, और नेगेटिव मार्किंग वन बाय थर्ड यहां पे भी है, सेम जैसा सीबीटी वन में था वैसा ही सीबीटी टू में है। इसके बाद देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात, the exam is important because the marks score here will be considered for For drawing the final merit list. Yes, यहां पे जो स्कोर करोगे आप सीबीटी टू में जो स्कोर आएगा इसके बिहाफ पे आपका फाइनल मेरिट लिस्ट डिसाइड होने वाला है। इसीलिए सीबीटी टू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सर सीबीटी वन का स्कोर नहीं कम आएगा, नहीं, सीबीटी वन केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है, सीबीटी टू के बेस पे पूरा आपका मेरिट लिस्ट डिसाइड होता है। तो this is very very important, yes बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जितना ज्यादा स्कोर करोगे उतना ही ज्यादा आपके पास प्रेफरेंसेस जाएंगे, इस बात को ध्यान से समझिएगा। अब बात आती है सीबीटी टू में क्या क्या पूछा जाएगा। देखो general awareness, physics and chemistry, देखो यहां पर लिखा गया नंबर ऑफ क्वेश्चन और number of marks, computer application basics, environment and pollution basics, और लास्ट में है टेक्निकल एबिलिटी। अगर आप जिस ब्रांच से वास्ता रखते हो, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स स्टूडेंट हो, यस इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग आपसे पूछा जाएगा, electrical, electrical, civil, civil, mechanical, mechanical, जिस भी ब्रांच से हो आप उस ब्रांच का टेक्निकल नॉलेज यहां पे टेस्ट किया जाता है और टोटल हंड्रेड क्वेश्चन और हंड्रेड मार्क्स का होता है। बाकी इस सारे चीजों के बारे में ये जो नॉन टेक वाला पार्ट दिख रहा है ना, इसका डिटेल डिस्कशन मैं किया हूं ऑलरेडी। जाओगे जहां पे इलेक्ट्रिकल की सारी सब्जेक्ट के बारे में डिस्कशन किया हूं, तो इसका डिटेलिंग भी किया हूं। तो मैंने इस वीडियो में इसका डिटेलिंग इसीलिए नहीं किया हूं कि मुझे लगता है फिर चीजें रिपीटेशन मोड में चली जाएगी। तो यहां पे मैं बात करने वाला हूं टेक्निकल एबिलिटी का। यस, इलेक्ट्रॉनिक्स स्टूडेंट टेक्निकल में कौन कौन से सब्जेक्ट को प्रिपेयर करेंगे जिससे कि हंड्रेड मार्क्स में मैक्सिमम स्कोर कर पाए। तो आपके पास देखो टेक्निकल में ये सारे सब्जेक्ट है, electronic component and material, yes, इसके बाद electronic devices and circuit, yes, इसके बाद डाटा कम्युनिकेशन नेटवर्क डीसीएन के नाम से जानते हो, यस, बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जिसको नेटवर्क थ्योरी के नाम से जानते हो, yes, micro processor and micro controller, इसके बाद digital electronics, yes, computer programming, electronic measurement, communication engineering, linear integrated circuit जिसको इन, हम एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स भी बोलते हैं, और इसके बाद कुछ मिसलिनियस सब्जेक्ट जो आप कॉलेज में पढ़ते हो ना, यहां पे डाल दीजिए कुछ मिसलिनियस सब्जेक्ट होता है, यहां से भी क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं, तो इस बात को भी देखिएगा। यहां पे क्या है, कुछ मिसलिनियस सब्जेक्ट भी आते हैं आपके, यहां पे पूछ लिए जाते हैं, तो इस चीज को भी यहां पे कंसीडर कीजिएगा आप लोग, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज होते हैं सर ये कहां से आ गया। ओके, तो कुछ मिसलिनियस जो सब्जेक्ट है ना वो भी आ जाता है, जैसे बेसिक्स ऑफ सिग्नल का कुछ क्वेश्चन पूछ लिएगा, जैसे पूछ लेगा आपके कंट्रोल सिस्टम का कुछ क्वेश्चन पूछ लेगा, तो ये सारी चीजें भी आपको पढ़ना पड़ेगा। लिख देता हूं मैं आपको, कंट्रोल सिस्टम इसमें आ जाएगा, कंट्रोल सिस्टम भी पूछता है, कुछ बेसिक्स क्वेश्चन आता है, यस। इसके बाद सिग्नल सिस्टम का कुछ जो बेसिक क्वेश्चन है ये भी आपको आएगा, सिग्नल एंड सिस्टम, यस, इसका बेसिक्स क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो जो सब आप सेमेस्टर में पढ़ते हो ना और, और भी अदर एग्जाम के लिए तैयार करते हो, तो मिसलिनियस में ये सारी चीजें भी आ, आ जाती है। बाकी इसमें बच्चे बोलेंगे सर बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं पूछा जाता, यस बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स जो है ना ये हुआ आपका सब्जेक्ट, क्या नाम है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज एंड सर्किट को ही बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स बोला जाता है, तो ये ऑलरेडी यहाँ पे कवर है। तो ये सारी चीजें जो है आपको टेक्निकल में as an electronics engineer RRB JE के लिए तैयार करना पड़ेगा। अब बात आती है सर इसमें से किस सब्जेक्ट का सबसे ज्यादा प्रेफरेंस दे सर, किस सब्जेक्ट को पहले प्रिपेयर करें, किस सब्जेक्ट को बाद में प्रिपेयर करें, कितना वेटेज होता है सर एग्जाम में सब्जेक्ट का। तो मैं लास्ट ईयर पेपर दो शिफ्ट में पेपर हुआ था, लास्ट ईयर जब एग्जाम हुआ था RRB JE का तो दो शिफ्ट में पेपर हुआ था, उस दोनों पेपर को एनालिसिस करने के बाद मेरे पास ये डेटा है जिसके बारे में मैं बात करूंगा। देखो लिखा हुआ है यहां पे क्या, Electronic devices, sorry electronic component and material सात क्वेश्चन सात मार्क्स का। Yes, electronic devices and circuit जिसको बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स बोलते हो, सत्रह क्वेश्चन सत्रह marks. Yes, as an electronics engineer आपको बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत अच्छे से डील करना पड़ेगा और 17 क्वेश्चन 17 मार्क्स। कम्युनिकेशन पता है आपको, कम्युनिकेशन का कितना है सर, 14 मार्क्स। यस, इसके बाद क्या है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, देखो ध्यान से, तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स कितना है, 14 क्वेश्चन 14 मार्क्स। इसके बाद क्या है यहाँ पे, basic electrical engineering 13 question 13 marks. इसके बाद देखो ध्यान से, micro processor micro controller 7 question 7 marks. दोनों चीज आए यहाँ पे, माइक्रो प्रोसेसर के से भी क्वेश्चन आता है और माइक्रो कंट्रोलर वाले पार्ट से भी क्वेश्चन आता है। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट, यह है electronic measurement, not electrical and electronic measurement, ध्यान रखिएगा यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट से 9 क्वेश्चन आया हुआ था। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग से यहाँ पे 8 क्वेश्चन आया हुआ था। और ये जो डेटा कम्युनिकेशन नेटवर्क है, डीसीएन के नाम से जानते हो, यहाँ से 11 क्वेश्चन आएगा। इस टोटल को जोड़ना बेटा 100 क्वेश्चन और टोटल कितना आएगा, ये 100 मार्क्स का भी आता है। यस, इसको ध्यान रखिएगा ये सारी चीजें। अब देखो ये सारे सब्जेक्ट आपको इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ पे जिसका वेटेज जैसा है उसके हिसाब से जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे, और मुझे लगता है अब ये समय आ गया है जो आपको प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना चाहिए। तो सबसे पहले जिसका वेटेज ज्यादा है वहां से पढ़ना स्टार्ट कीजिए और धीरे धीरे जो आपको ये दिख, दिखता हुआ घटता हुआ ऑर्डर, उस ऑर्डर में सब्जेक्ट को प्रिपेयर कीजिए। डेफिनेटली एग्जाम जब होगी तो आप लोग बेहतर परफॉर्म करोगे। देखो यही सारे सब्जेक्ट है, यहाँ पे भी आपको यही सारा सब्जेक्ट देखने को मिल रहा होगा। देखो ये electronic component, electronic devices and circuit, data communication network, basic electrical engineering, micro processor और micro controller, digital electronics, computer programming, electronic measurement, communication engineer, yes ये कम्युनिकेशन हो गया, लीनियर इंटीग्रेटेड सर्किट जिसको आप एनालॉग भी बोलते हो, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स भी बोलते हो। तो ये सारे सब्जेक्ट और ये है वेटेज। इस वेटेज के अकॉर्डिंग आपको ये पता चला होगा जो लास्ट ईयर, ये लास्ट ईयर का डेटा है, लास्ट जो दो शिफ्ट में पेपर हुआ था उसके बिहाफ पे मैंने ये एनालिसिस आपको दिया हूं। यस, तो इसके बाद आपको थोड़ा सा माइंड में चीजें क्लैरिटी लेवल पे चला गया होगा जो मुझे किस सब्जेक्ट पे कितना फोकस करना है। यस, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में सभी लोग बताएंगे जो ये वीडियो के बाद कितने लोग अपना प्रिपरेशन पहले से स्टार्ट कर रखे हैं, कितने लोग अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किए हैं और कितने लोग पहले से ही प्रिपरेशन को डन कर रखे हैं। बस मुझे करना है तो रिवीजन, करना है तो प्रैक्टिस। यस, जिस भी सिचुएशन में आप हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर आपको और एक्स्ट्रा गाइडेंस की नीड है तो हमारे टेलीग्राम चैनल कृष्णा सर pw से जरूर जुड़िएगा। यहां पे जुड़ने के बावजूद यहां पे सारी डिस्कशन होते हैं, जस्ट लाइक अ फैमिली। आपको जो भी गाइडेंस चाहिए, आपको किसी एग्जाम से रिलेटेड कोई गाइडेंस चाहिए, डेफिनेटली यहां पे मिल जाएगा। मिलेंगे किसी नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप लोग पढ़ते रहिए, इंजॉय करते रहिए, सीखते रहिए। और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले बच्चों के पास बहुत कम अपॉर्चुनिटी आती है, लेकिन जो भी अपॉर्चुनिटी आती है बेटा उसको आपको ग्रैब करना है, बहुत अच्छे से एफर्ट लगाना है। डेफिनेटली आप लोग बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट सेशन में। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। Thank you, thank you so much.